पंजावदे मुखमंत्री पगवांत मान पार्ती हाकी टीम नुट रिशायत करनले एक दो दिना वेच पैरस दा दोरा करन्दी मीच कारे हन। पंजावदे मुखमंत्री पगवांत मान पार्ती हाकी टीम नुट रिशायत करना पासपोर्ट है। नेता माली है जो उना नुट दुनिया दे किसे वी देश दा वीजा लेंदी ग्रंटी दिन्दा है। पंजाब कांगर्स दे सापका प्रदान जो सिदू बिग बोस ओटी टी त्री विच जा सकते हैं। जो सिदू ने जान करी अपने शोशल मीडिया फेस्बुक अकाउंट तेक पोस्ट सांजी कारदया लिखी है। उना ने एक तस्वीर सांजी कीती है जिसदी कैप्शन चली क्या है। मेजर सिदू इन बिग बोस ड्रेंग कम ट्रू जिकरे योगा कि बिग बोस ओटी टी त्री दा तेन अगस्तनों फाइनल एपिसोड है। शोदे फैनाले ले मेकर्स ने पूरी त्यारी कर लई है। जावे पंजाब दी आमानी पार्टी दी सरकार वलो इस सेशन नो दो तो तीन दिना तक ही सीमत रखे जावेगा क्योंकि फिलहाल सरकार कोल विदांसर वीच करवान ली कोई भी खास काम काजी नहीं है। पंजाब सरकार कोल ना था कोई बिल पैंडिंग चल रहे है ति ना ही कोई वड़ा वहस दमुदा है। पंजाब सरकार वलो पिछले बजट शेशन दा उठान करते जावेगा। पंजाब तिन नैशनल हाईवे प्रोजेक्टा नुँ रातकरन दा मुदा सरसर विच उठान दिया रासवा मेंबर विक्रम जी सिंग सानी ने इना प्रोजेक्टा वारे सवाल उठाए। केंदरी सडकी आवजायते राजमार्ग मंतरी नितिन गटकरी ने इस बारे पात सरकार दा पाक पेश कीता। ओनन इसनु रोकन दा कार्न जमीन एक्वायर वीच दिखता दसया। केंदर सरकारती हमायत कार दिया, ट्रांस्पोर्ट मंतरी नितिन गटकरी ने कहा कि जमीन एक्वायर करन वीच मुश्कला आरी अहन, राजसबा मेंबर विक्रम सानिन दे सवाल दा जवाब दिन दिया केंदरी, मंतरी ने कहा कि जमीन ग्रहन दुरान NHEI नू मुश्कलान द समन करना पे अन NHEI दिया, शर्ता पूरिया न होन कर दे 3300 क्रोडर पे दे प्रजेक्टर रात कर दिते गए हन केंदरी, मंतरी ने कहा कि केंदर बलो पंजाव सरकार नू जमीन एक्वायर करन ते प्रजेक्टर नू जारी रखन ली लुड़िन दिया, शर्ता पूरिया करन ली प्रस्ताव दिता गया सी, पंजाव इच NHEI ने 2200 क्रोडर पे दी लागत नाल 1500 किलोमीटर लंबे राष्ट्री राजमार्ग दाइक प्रजेक्ट त्यार कीता सी, NHEI पहला वी पंजाव सरकार दे दिकारियां ते टिन लेर विये ते दोश लगा चुकी है, उनना ने सूब प्रोजेक्ट नो राथकर्म दा खेंस्ट ना कीता सी, शुरूमनी कल्दल दे शेनियर आगू अर्जमेत कर बादल ने शुकरवार नो मांग कीती है कि एन जब लिंडा वेखे 300 बैट दा ट्रोमा सेंटर स्थावित कर दी प्रवान की निती जावे, मांसा वीच संस्था दा सेंटर खुलिया जावी तिफ रोजपूर वेचे पीजेई, एपी आर सेटलाइट सेंटर तेजरुफतार नम कमल कीता जावे, एक विस्थारित पाशंच हस्मेत कर बादले संसरनों दस है कि है एक तत है कि रोजाना पची सो मरीज एम जब ठीनडा वेचे पहुंच दे हैं सर्फ एक कहावत है कि जान है तो जहान है हेल्थ के लिए ताकि यह जो एक जवान देश है यह प्रड़क्टिविटी अपनी बढ़ाएं आ सके लेकिन अफसोस की जहां पर बजट में जिस तरह की बढ़ोती हो नीचे यह बढ़ोती तो नहीं हुई और मैं यह मैसूस करती हूँ कि हम सारे इस बात से अग्रीमंट में होंगे कि हरे एक के शेत्र में डॉक्टरों की और बहुत ज्यादा रिक्वाइमंट है गाउं ध्यान देगी तभी तो और डॉक्टर्स बनेंगे और मैं ये भी बेंति करोंगी कि जहां करोड़ों रुपे Important करोड वेस्ट धिये जाते कहीं पे बहुत बढ़ा बुत बनता है उसपे हजारों करोड वेस्ट कर दिये जाएं कहीं कोच बन रहे है बुलेट रेंट बहुत बढ़ाना चाहिए, हजारों करोड उनको तो सेंक्शन करके और देना चाहिए, ना कि सेंक्शन अमाउंट को भी रोकना चाहिए सो मैं आपसे आगरे करती हूँ आपके द्वारा मान्य मंतरी जी को कि AIMS बठिंडा जो मेरा ख्याल आपके सबसे पहले AIMS जो 2016 में एलान हुए थे तीन साल के अंदर ये AIMS बन गया साड़े साथ सो बेड का रोज यहाँ पे राजिस्तान हर्याना, पंजाब, सारे राजों के पच्चीस सो लोग OPD में आते हैं, रोज वहाँ पे 40 EMERGENCYS होती हैं दो मेजर नैशनल हाइवेज तीन स्टेट के हाइवेज दो एक्सप्रेस वेज के बीच में और आपको हिरानी होएगी साड़े साथ सो बेड का सूपर स्पेशालिटी हस्पताल इतनी सारी हाइवेज क्या आपको पता है कि यहाँ पे EMERGENCY WARD में कितने बेड्स हैं 28 28 बेड सर 28 बेड से वो हस्पिटल की OPERATIONS की requirement पूरी होएगी यह 40 EMERGENCYS की पूरी होएगी किस की होएगी लगातार मैं कई सालों से मांग रख रही हों की एक 300 बेड का TRAUMA CENTER SANCTION किया जाए AIMS बठिंडा भी मांग रहा है लेकिन सरकार के कान में जू तक नहीं आज तक पता नहीं क्या कारण है इतना बड़ा आपने हॉस्पिटल खड़ा किया EMERGENCY के वहाँ पे आप लगा दीजिए TRAUMA CENTER 300 बेड का ताकि उसका पूरा यूटिलाइजेशन हो हस्पताल लोग भी मांग रहे हैं और वहाँ की जंता भी मांग रही है दूसरा सर जो छोटे छोटे पेंडिंग ड्यूज है चाहे वो DPR कॉस्ट में और नॉन डीपियर एक एक दोदा करोड क्यों आप रोक के रखते हैं वो दे दीजे सा आपको हिरानी होएगी कि यहाँ पे मैन पावर भी अभी पूरा नहीं दिया है और सबसे जरूरी इतना बड़ा इंफरस्ट्रक्शन है मशीनरी पेंडिंग नहीं होनी चाहिए मेरा शेत्र एक ऐसा है जहाँ इतना ज़्यादा कैंसर है कि मेरे यहाँ जब मैं MP बनी थी एक कैंसर ट्रेन जाती थी सिर्फ कैंसर पेशन से पंजाब से लेके उनको बीका नेर जाती थी हमारी सरकार है हमाने कैंसर के होस्पिताल बनाई चलो अब यहाँ पे इलाज शुरू हो गया लेकिन इस बड़े सारे एम्स में सब पेट स्कैन की मशीन आज तक नहीं थी है अब इतना ज़्यादा कैंसर की एक कैंसर की ट्रेन वहां से जाए लगातार कितनी चिठिया लिखी है मांग रखी है कम से कम पेट स्कैन की मशीनरी तो दे दीजे साथ पसेंट कैंसर के केसेज हमारे पंजाब में हर साल बढ़ रहे है आई गरीब को कितनी बड़ी मदद होएगी आपने दवाईयों में टैक्स अटा दिया बहुत अच्छी बात लेकिन मशीन तो आप दे दीजे और इसमें सबसे ज़्यादा पीड़े तौरतों जिनका ब्रेस्ट और सवाइकल कैंसर सबसे ज़्यादा है तकरीबन 23,000 डेट्स हर साल होती है तो यह मैं मांग करती हूँ दोसी सा high-end ICU ventilators आपको हैरानी होएगी मेरी पूरी कॉंस्टिउनसी में किसी हस्पताल में एक ventilator वाली ambulance तक भी नहीं है जो लोगों को नजदीक के साथ में जहां पे भी उनको healthcare मिल सकता है तो इसे aims में high-end ventilator for the hospital और एक ambulance with a ventilator सब दूसरा मुझे इस बात का माने कि हमारे इस hospital ने already live donor kidney transplant शुरू कर दिया है और वहाँ पे hospital ने लिखके बहजा है कि इनको दे दी जाए जो SOTTO state organ tissue transplant जो इनको मातवता देती है ये दे दी ताकि हाट में भी शुरू हो जाए ये पेंडिंग कब से पड़ा हुआ है नाश्रल के साथ मैं इंती करती हूँ मंत्री जी को कि ये दिलवा दीजिए सब बाकि जो दोसीच चीजे हैं कि वहाँ पे डॉक्टरों के रहने का staff accommodation अभी तक नहीं बना है hostel में कमरे कम है तो ये जब डॉक्टर रहेंगे नहीं campus के अंदर तो emergency के लिए available कहां होँगे और patients को बोड़ना पड़ता है तो ज़रूर मैं बेंती करती हूँ इंदर उधर पैसे खर्चने के बजाए जो premier institutions आपने बनाए कम से कम उधर के पैसे आप पूरे करिए सब दूसरी मैं ये मांग करूंगी कि पंजाब की स्टेट की सरकार अपनी आम आदमी की स्यासत चमकाने के लिए और सेंटर की जो टसल री ब्रैंडिंग हमारे national हैंथ विशन में करोडों रुपे आज बता रहे थे मंतरी जी भी कि कितने रुपे रोक दिये गए क्योंकि आयुशमान भारत का भी जो स्टेट का हिस्सा होता है वो हमारी स्टेट की सरकार ने नहीं भरा तो लोग इसके लाब से वंचित हो रहे हैं और इसी तरह सर इनकी ब्रैंडिंग की टसल में ये कहते हैं कि इसकी ब्रैंडिंग पी एम जो भी योजना होनी चाहिए वो कहते हैं हम महला क्लिनिक नाम देंगे नाम की लड़ाई में लोगों की हेल्थ फसिल्टीज खतम हो रही हैं सो मैं बेंती करती हूं सरकार से पीपल शूड नाट सफर और मैं ये आम आपनी सरकार ने सर जो अपनी सियासत चमकाने के लिए पी आर एक्सरसाइज महला क्लिने के नाने शुरू किये जहां पे सारे हेल्थ इंफ्रस्ट्रक्चर के दॉक्टर को लेके बठा दिया और ब्लड टेस्ट होते हैं और उनको एक टेस्ट के लिए उनको पचास रुपे मिलते हैं दॉक्टर को तो आप उनके टेस्ट ये देखेंगे आपको लगएगा सारा पंजाबी बिमार पढ़ा है क्योंकि एक इतना बड़ा क्रॉप्शन का ये केंदर बन गया है मेरी बेंती ये है कि ऐसे पैसे आप ना रोकिए जिससे लोगों का नुकसान होता है और ये पैसे पंजाब को दिया जाए क्योंकि ये इनकी लड़ाई में लोगों को सफर नहीं करना चाहिए आज सारे देश में सबसे ज़्यादा अपने जेब से खर्चा करने के लिए हिल्ट सर्वेस के लिए पंजाब का नैशनल एबरेज से भी दुगना है क्योंकि इनकी लड़ाई में सारी हिल्ट सर्वेस डॉक्टर आम अदमी क्लिनिक में डाल दिये और जो धाचा था सरकारी धाचा वो सारा कंड़म हो रहा है सर दो पॉइंट सखीर में एक तो आशा वरकर जो 2008 से काम कर रहे है और बहुत ही उनको आज 1000-2000 रुपे से क्या होता है इनको इनका पे ग्रेड नॉमलाईज किया जाए जो DC रेट होता है और इनकी एज लिमिट भी 65 तक बढ़ाई जाए सर्कार के मैनिफेस्टों में कहा था कि ये हर एक डिस्ट्रिक में एक मेडिकल कॉलेज खोलेंगे लेकिन बजेट में तो इसका कोई प्राफदान नहीं रखा जिस तरह इस सरकार ने ये भी कहा था कोवेड के बाद कि हर एक डिस्ट्रिक में मेडिकल कॉलेज बनेगा लेकिन कोवेड हुए तो 4-5 साल हो गए हमारे पंजाब में एक भी नहीं सो सब मैं बेंति करती हूँ कि हमारे एम्स का एक सेंटर मांसा जो मेरे जिले में है उदर खोला जाए फिरोजपुर में जो PGI सैटलाइस सेंटर 2013 में सैंक्शन हुआ था दो बारी उसका नीपत्थर रख दिया गया है लेकिन 10 साल बाद आज तक बिल्डिंग भी नहीं खड़ी हुई है सो मैं सरकार से ये भी बेंति करती हूँ कि वो जो आपने सैंक्शन किया कम से कम उन प्रोजेक्स को कॉप्लीट करिए ये आप लोगों की हेल्थ की तरफ आप सुगिर्थ हैं और सा इसी तरह एक मेडिकल इंशॉरंस और लाइफ इंशॉरंस जो छोटे शॉपकी पर दुकानदार होते हैं छोटे बिजनस वाले जो जी एस्टी में कॉंट्रिब्यूट करते हैं उनके लिए कोई ऐसे की इंशॉरंस स्कीम लेकिया है क्योंकि एक बिमारी आती है सारी उनकी कमाई तवा हो जाती है तो मैं आपके तरफ से इंशॉरंस करती है और ये जरूर की एम पठेंडा की सारा कुछ उनका सैंक्शन ड्यू है और सबसे पहले ट्रॉमा सेंटर जरूर साथ साल से में मांगी जारी हो मैं उमीद करते हैं जल्दी करते है